आप सभी लोगों का स्वागत मेरे चैनल Rajnifoodsandvlogs में। तो मेरा मन किया चलो आज ब्लॉग बना लेते हैं, बहुत दिन हो गया, मतलब मतलब छः सात आठ महीने से ज़्यादा हो गया मैंने आ, ब्लॉग नहीं बनाया हुआ था। तो मैंने सोचा चलो यार बना लेते। तो इस समय बच्चे स्कूल गए हुए हैं, बस वो पंद्रह बीस मिनट बाद छूट जाएंगे। तो आज मुझे लेने तो मुझे ही जाना है और कुहू के पापा कहीं गए हुए हैं। तो इस समय ये देखो काम कर लिया है और बाहर दिखाती हूँ। तो ये देखो बस मशीन में कपड़े सूख रहे हैं और खाना वगैरह भी मेरा बन गया है। तो खाना वगैरह भी मेरा बन करके पूरा रेडी हो गया, रख दिया है। रोटी भी बच्चों के लिए सेक दिया क्योंकि फिर वो आते हैं तो फिर गर्म भी इतनी पड़े, तो मैंने कहा चलो दो रोटी सेकना सेक दिया। जब बच्चे आएंगे तभी उन्हीं के साथ हम तीनों बैठ कर के खाएंगे। और कुहू के पापा खाना वाना खा के कहीं गए हुए हैं। अपने जितने सारे काम थे कपड़े भी डाल दिए, किचन भी देख लिया और रेडी भी हो गए, कपड़े चेंज कर लिए और इस मशीन भी अंदर कर दिया, सारा काम कर दिया। अब इस समय हो रहा है एक पैंतीस हो रहा है, एक चालीस पे बच्चे छूटते हैं, फिर जाकर के मुझे अपने बच्चों को लाना होगा। बस हल्का फुल्का सा तैयार हो गई हूँ और कपड़े मैं ये पहनूंगी क्योंकि मेरे घर के पीछे ही स्कूल है तो मुझे बहुत ज़्यादा दूर नहीं जाना होता है। तो फिर मैं चला लेती हूँ, यही कपड़े पहनती हूँ यार, इतने बुरे भी नहीं हैं। चले तो मजाक था, लेकिन यार बहुत दिन बाद आप लोगों से बातें करके मुझे बहुत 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 अच्छा लग रहा है। तो I hope मैं कोशिश करूँगी मैं जल्दी जल्दी से आप लोगों को ब्लॉग देती रहूँ और अपनी डेली रूटीन दिखाती रहूँ। तो अब मेरा टाइम हो रहा है बच्चों को लेकर के आने का, तो चलो मैं कैमरा वहाँ तो नहीं ले जाऊँगी मोबाइल, और आती हूँ तब मैं फिर मिलती हूँ। तो जल्दी लेकर के आती हूँ क्योंकि मुझे पाँच मिनट तो लग जाएगा, धूप बहुत ज़्यादा तेज़ है तो मुझे लाने में लग जाएगा, आई मीन सॉरी जाने में लग जाएगा पाँच मिनट। पसीना ऐसा ही आ रहा है, ऐसे ही चला तब भी पसीना आ रहा है। तो चलो बच्चों को लेकर के आते फिर मिलते आ गई हूँ। ये देखो कुहू कैसी रही गर्मी बताओ, हालात बताओ, लाइट भी गई हुई है, <laughs> मज़ा आ रहा है।
गर्मी कैसी होती है,
और देखो मेरे पूरा पसीने पसीने हो रखा, पूरा भीग गए।
लाइट अभी थी जब इन लोगों को लेने गए, फिर से लाइट गई। चलो जाओ कुहू, नहाओ थोड़ी देर बाद, तब तक बच्चों को खाना वाना खिला के मिलते हैं। तो कुहू गई हुई अभी इस समय नहाने, और चलिए मैं अपना खाना निकाली, रुद्रांश को खाना दे दी, दाल चावल और भिंडी की सब्ज़ी है तो मैं खाने जा रही हूँ। और कुहू अभी नहाने गई, रुद्रांश कभी खाना आ गया, रुद्रांश खा रहा है, तो चलो हम दोनों बैठ करके खाना खाते हैं। और कुहू आएगी तो खाएगी, कुहू ने कहा मम्मी हम बाद में खाते हैं, अभी नहीं खाएंगे, तो हम दोनों खाना खा रहे हैं, कुहू अभी नहा रही। और पता है इनकी पढ़ाई कैसी होती है, हेडफोन लगा रखा है, म्यूज़िक लगा रखा है। और इसके बाद मैं इसको डांट रही थी तो कह रहा था मम्मी काम तो कर रहे हैं, हमने कहा काम तो कर रहे हो लेकिन वो ऐसे कौन करता है। तो बस वो अपने काम में लगा हुआ था। ये देखो चिल्ला भी रहा था, और पता है हेडफोन लगाने की वजह से म्यूजिक की लग चल रहा था, इसकी वजह से वो उसको लग रहा था मम्मी को सुनाई नहीं देगा, खूब चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था। तो हम कह रहे थे इतना क्यों चिल्ला रहा है, हम्म, और बस ये, ये देखो, ये देखो, और वही इतना हंसी आ रही थी कुछ कहने को नहीं। और मैं जैसे बाहर निकली तो इतना भयानक मौसम हो गया, और अभी सिर्फ और सिर्फ तीन बजा हुआ है। मैं जैसे देखिए अंधेरा हो गया पूरा, और छत पर चलती हूँ देखती हूँ मौसम कैसा है। तो एक मिनट, ये पहुँच गए। तो मौसम तो ठीक है, बूंदें पड़ रही हैं। और इसके बाद में आ, देखती हूँ ऊपर वाली छत पे चलती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि और पता है इसमें ना हमने करेले का बीज लगाया हुआ था, वो तो बढ़ा गया, ऊपर तक फैल गया, लेकिन अभी इसमें करेले निकलना स्टार्ट नहीं हुआ, पता नहीं क्यों। तो I think पानी की कमी हो गया जो भी। और इस समय लेकिन मेरे मनोकामनी की जो खुशहाली फैली हुई है, कुछ कहने को क्या है। तो ये देखिए कितने ज़्यादा फूल खिले हुए हैं। और इसके बाद मैं चलती हूँ ऊपर वाली छत पे, तो आप लोगों को दिखाती हूँ कि वहाँ का नज़ारा कैसा है। तो यहाँ पर भरा हुआ है पानी। तो हर बारी से ज़्यादा इस बारी मेरी क्यारियों को नुकसान हुआ है, लेकिन मुझे इनको फिर से आ, सही से तैयार करके रखना है, जो आप लोगों को बहुत जल्दी आएगी वीडियो। और क्योंकि बारिश अभी सही से नहीं, सिर्फ यहाँ पर ककड़ी का ही जो बेल है जो थोड़ी अच्छी है, बाकी सब बर्बाद होकर के रखा हुआ है। तो जल्दी से आपको ये वीडियो आएगी बिल्कुल अच्छे से करके मैं पूरी क्यारी वारी। ये है हमारा एलोवेरा। तो यहाँ पर आप लोगों को दिखा दिया पूरा जो मेरा गार्डन है। अब आप समझ सकते कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। और ये देखिए यहाँ पर थोड़ा पानी भर गया था तो हमने उसको सही कर दिया, तो पानी सब पूरा ड्रेन हो गया है। और ये देखिए, तो ये पता है ये गिलवाए की बेल है, यहाँ पर अभी पूरा पूरा कबाड़ जैसा पड़ा हुआ है। और अभी पता है अभी थोड़ी देर पहले बारिश हुई थी, आधे घंटे हो गए, थोड़ा थोड़ा टंकियों में गीला गीला सा लग रहा होगा। तो चलो चलते हैं यार नीचे की तरफ चलते हैं। और इसके बाद देखो यहाँ पर बूंदें पड़ी और इसके बाद बिल्कुल समाप्त हो गई। ये देखिए हवा चल रही थोड़ी थोड़ी हवा, लेकिन बहुत अच्छी चलने लगी, मज़ा आ रहा है। और हमने यहाँ पे आवाज़ ना म्यूट कर दिया, वो इसलिए गाड़ियों की आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है। देखो बंद सूख गई ना, पूरी फर्श सूख गई। अभी एक घंटे पहले थोड़ी सी बारिश हुई थी, फिर थोड़ी सी बूंदाबांदी हो गई और एकदम से मौसम चेंज हो रहा है, लेकिन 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 बारिश नहीं हो रही है। अपने कानपुर में तो बारिश हो ही नहीं रही है, बिल्कुल नहीं हो रही है। वो क्यों नहीं हो रही वो आप लोग कमेंट में बताइएगा कि यहाँ पर बारिश क्यों नहीं हो रही। तो चलो यार चलते हैं नीचे, और मुझे लगाना है अपने बालों में एलोवेरा जेल। तो काफ़ी दिन से मैं सोच रही थी, ला के भी रखा था, नहीं लगाया था। तो चलो चलते हैं, लगाते हैं, कैसा रिज़ल्ट आता है वो आपको देखने को मिलेगा। ये देखो बूंदें नहीं हो रहे, मौसम एकदम बारिश जैसा है, लेकिन बारिश नहीं हो रही है। यहाँ पर आ गई नीचे, नीचे आने के बाद मैंने बाल को सोचे लगा लूँ, तो कुहू आकर के पता है ये कंपैरिजन मेरे बालों से ये इसलिए कर रही है, कह रही देखो तब भी मैं कुछ नहीं लगा, तब भी मेरे बाल इतने सिल्की, ये हमने कहा चल रहने दे, तेरे हैं ना। तो बस यही सब हंसी मजाक चल रहा था मेरी कुहू की। और यहाँ पर हम थोड़ा सा ले लेंगे नारियल तेल, और यहाँ पर विटामिन ई के कैप्सूल्स नहीं मिले थे तो कोई बात नहीं, ना मिलने दो। तो यहाँ पर कुहू निकाल रही है, ये देखिए। तो बस उसकी शैतानी बहुत ज़्यादा हो रही थी, बहुत फालतू क्या क्या बदमाशी कर रही थी। इसके बाद चलो इसमें दो से तीन चम्मच भर के लगा लेंगे। जैसे आपके बाल है, ग्रोथ है, वैसे आप लगा लीजिए, निकाल लीजिए। और मैं यहाँ पर तीन चम्मच निकलवाऊँगी, जिसमें कि अच्छे से मैं बालों में लगा सकूँ। और कम लगा तो मैं फिर से थोड़ा और निकलवा लूँगी, वो इसलिए ना थोड़ा सा हमने कोकोनट ऑयल डाल दिया है, नारियल तेल डाला हुआ है। अब इसके बाद इसको मिला लेंगे। अभी तो पता है ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है। और इसके बाद कुहू के देखा शैतानी, मैं इसको बोल रही थी कि रहने दो अभी मत लगाओ और फिर से बाद में लगा लेना, लेकिन तो इसको फिर जब मिला दिया तो पता है इसका जो कलर हो गया ऐसा हो गया, बिल्कुल थोड़ा सा आ, गूंद टाइप का कलर हो गया।
ऑयल मिलाने के बाद ऐसा हो गया, ऐसा। और एक्चुअल में ये ऐसा बिल्कुल ट्रांसपेरेंट और ऑयल मिलाने के बाद ये ऐसा हो गया।
इसको मिलाने के बाद, नारियल के तेल के साथ मिलाने के बाद में तो इसको लगाना कैसे मैं आपको बता दूँ।
हम्म?
दो हिस्सों में बालों को डिवाइड कर लीजिए और थोड़े थोड़े से बाल ले ले करके, पहले मैंने पता है क्या किया है, थोड़ा सा एलोवेरा जेल लेकर के मेरे बाल ना बहुत तेज़ भाग रहे थे, तो मैंने सोचा क्या करूँ इसको पहले थोड़ा सा ले करके अब मैं क्या करूँगी पूरे बालों में लगा ली, अब बाल भागेंगे नहीं, उड़ेंगे नहीं, क्योंकि फ़ैन भी चल रहा था। तो यहाँ पर थोड़े थोड़े से बाल ले करके, ये जैसे हम लोग मांग निकालते हैं वैसे थोड़े थोड़े से बाल ले करके नीचे की तरफ प्रेस करेंगे, ये देखिए ऐसे, और बहुत अच्छे से मिला लेंगे। जितना अच्छे से आप मिलाते हो बाल उतने ही अच्छे से बिल्कुल स्ट्रेट और जैसे रहेंगे। जब आप वॉश करेंगे तो बिल्कुल स्ट्रेट जैसे रहेंगे। तो मैंने सोचा चलो यार लगा लेते हैं।
तो मुझे करना चाहिए क्योंकि मेरे बाल जो है बहुत फ्रीजी हैं और बस मेरा मूड किया तो कर लिया, नहीं तो कोई मैं ज़रूरी नहीं समझती, लेकिन आज मैंने किया हुआ है। और तो मैंने सोचा चलो यार जब मैंने कुछ किया है तो आप लोगों को बताना तो बनता है, अपनी यूट्यूब फैमिली को बताना तो बनता ही बनता है। और इसके बाद पता है क्या हुआ था, जेल उसमें ख़त्म हो गया था, तो फिर हमने थोड़ा सा निकलवाया कुहू से, और निकलवाने के बाद में फिर उसको हमने फिर से मिलाना चालू मिला लिया। तो यहाँ पर चलो जल्दी से मिला लेते हैं, जो थोड़े से बाल रह गए उनको भी मिला लेते हैं। तो हाँ यार मेरे बालों में छः सात छः चम्मच तो लग ही गया था। और पता मैं यहाँ पर ये शेयर कर रही थी, अगर मेरे पहले जैसे वाले बाल होते बड़े वाले तो मुझे कितना लगाना पड़ता, पूरे डिब्बे का आधा लगाना पड़ता। ऐसा मैं कुहू से बातें कर रही थी। तो यहाँ पर पता है फिर मैंने लगा लिया, कुहू से बातें करते हुए कुहू कह रही मम्मी यार तुमने बाल कटवा दिए, अगर आप पूरा पहले जैसे पूरे लंबे से बाल रखती तो कितना ढेर सारा आपको लगाना पड़ता। हमने कहा लगाना तो पड़ता। बस ये बातें करते हुए आप लोग देख लीजिए, मैंने ऐसे लगा हाथ से ही लगाया हुआ है और काफ़ी जेल जो है मेरे कुर्ते में भी लग गया, तो मैं नहाऊंगी तो फिर निकल जाएगा। और थोड़ा सा ना मेरे नेक में भी लग गया था, और जो बचा हुआ लगा लेंगे क्लेचर, क्लेचर लगाने के बाद में फिर अच्छे से, और जो कटोरी में था उसको मैं पोंछ पोंछ के पूरा यूज़ कर लूँगी, वेस्ट नहीं जाने दूँगी। तो पूरा का पूरा ऐसे किया और ऐसे मैंने लपेट लिया, दिन में लगा लूँगी क्लेचर। और सॉरी तो कुर्ता नीचे थोड़ा सा हो गया था, सॉरी। और इसके बाद में फिर पता है मैं ऐसे करके पूरा का पूरा लगा लूँगी, क्लेचर का यूज़ करूँ। थोड़ा सा मेरे नेक में भी लग गया हुआ था, तो मैंने सोचा चलो यार लगा लेती हूँ। और इसके बाद में आप इसको कम से कम 30 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप 20 मिनट के लिए छोड़िए, अदरवाइज़ इसको 30 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। ये देखो मेरे, आप इसको 30 से 40 मिनट देते तो बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। तो अब मैं सीधे आधे एक घंटे डेढ़ घंटे बाद मिलूँगी बाल धुलने नहाने के बाद में, कि आपको फिर मेरे बालों का कैसा रिज़ल्ट आता है। तो मिलते हैं फिर एक घंटे बाद।
और हाँ रियली बाल मुलायम लग रहा है थोड़ा सा आ, नहीं जैसे लग रहा है सिल्की सिल्की लग रहा है।
तो
नहीं करो तो ऐसे मेरे बाल ना थोड़ा उलझते बहुत ज़्यादा हैं तो वो चीज़ नहीं है और बहुत सिल्की हो रखे ये देखो ये चीज़। तो पता है एक चीज़ मैं बताऊँ मेरे बाल ना आ, अच्छा मैं इसमें अपनी साइड में फ़ोटो लगा दूँगी कि मेरे बाल कितने लंबे थे। और सच में यार जब मैं उन बालों को देखती हूँ ना तो मुझे अफसोस होता है यार नहीं कटाने चाहिए थे। फिर कभी-कभी सोचती हूँ ना ठीक है यार कटा लिया तो क्या हुआ, कुछ फैशन नाम की भी तो कोई चीज़ होती है। तो कभी अच्छा लगता है कभी बुरा लगता है। और मुझे लेकिन एक चीज़ ये ज़रूर लग रहा है कि जब से मैंने अपने बाल कट कराए हुए हैं, लंबे बाल थे लेकिन ऑल टाइम वो गुथे हुए रहते थे, तो मुझे ऐसा लग रहा था कि वो कम डैमेज होते थे। छोटे बाल खुले रहने की वजह से या जो भी कोई कारण हो, हमें लगता है ये ज़्यादा डैमेज होते। मुझे क्लियर नहीं पता है, तो आप लोगों को पता हो तो मुझे जब कमेंट करिएगा कि लाइट गई इसलिए अंधेरा सा लगने लगा। तो आप लोग कमेंट करिएगा कि, कि जो लंबे बाल होते हैं वो ज़्यादा डैमेज होते हैं या छोटे बाल डैमेज होते हैं, वो मुझे नहीं पता है, आप लोग कमेंट करिएगा। तो आज की मेरी पूरी ब्लॉग ज़रूर देखिएगा। और रियली यार अभी मैंने बालों में सिर्फ वॉश करने के बाद सिर्फ बाल झाड़े हुए हैं और मैंने कुछ नहीं किया, सच में कुछ नहीं किया, और अच्छा लग रहा है क्योंकि सबसे ज़्यादा पता है, और सबसे ज़्यादा मेरे बाल जो है ना उलझते बहुत है, बहुत फ्रीजी बाल है, बहुत ज़्यादा। तो बस, और कुहू के बाल बिल्कुल उसके अगेंस्ट है, उसके बाल बहुत सिल्की और बिल्कुल स्ट्रेट रहते हैं, वो तो बाल धुलेगी और वो बस ऐसे ऐसे कर दी यार, ऐसे लगता है स्ट्रेट कराई हुई है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं। मैं अभी वो बहुत छोटी है ये सब, अभी उसके साथ ये सब कुछ नहीं होता है और मैं पसंद भी नहीं करती, कभी हम लोगों ने भी नहीं किया हुआ है। तो बस यही यार। तो आप लोगों को कैसे लगे मेरा ये जो छोटा सा ट्रीटमेंट था बालों के लिए, क्या मुझे ऐसे करते रहना चाहिए या ऐसे ही ठीक है? तो क्योंकि फिर ब्लॉग लंबी हो जाएगी, क्योंकि आज आप लोगों को पूरी ब्लॉग देनी है। तो यार वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट ज़रूर करना, बेल आइकन को प्रेस कर लो जिससे कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ सबसे पहले आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुंचती रहे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आप अपने फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करिएगा। तो फिर से मिलते हैं जल्दी से नए ब्लॉग के साथ अच्छा सा कुछ लेकर।
तो आप लोग देखिएगा तो मेरे बाल अच्छे खासे सिल्की हो गए हैं, लेकिन एक बारी में कुछ नहीं का मैं सोचती हूँ मैं कई बार इसको लगाऊँ क्या रिज़ल्ट आता है। तो अभी तो बहुत अच्छे सिल्की सिल्की से लग रहे थे क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्रीजी मेरे बाल हैं। तो चलो यार खाना बनाने में अब मैंने खाना भी बनाना है और इसके बाद दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पर मैंने आटा लगा करके रख दिया और कुंदरू टिंडली जो आप जिसको कहते हैं तो वो हमने सब्ज़ी पका ली है, थोड़ी सी भी रह गई पकने के लिए, तो बस इसको पका लूँगी। खाना मुझे आज रात का खाना यही है और इसके बाद जल्दी से मिलेंगे नए ब्लॉग में। तो यार वीडियो पसंद आए तो आई हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट करना, शेयर तो ज़रूर करना अपने फ्रेंड में। और इसके बाद जिसमें कि आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी सी वीडियो लाती रहूँ, ब्लॉग और रेसिपी की जो वीडियोज़ है मैं लाती रहूँ। तो चलते हैं यार फिर से मिलते हैं नए वीडियो नए ब्लॉग के साथ में, अच्छी सी रेसिपी के साथ में। तो मैं आप रजनी वरुण आप सभी लोगों से बाय करती हूँ। Bye, take care.